Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो यार अगर आप 2024 में MBA करना चाहते हो तो भाई ये अपडेटेड लिस्ट है कॉलेजेस की जिनके अंदर आप अभी भी अप्लाई कर चुके कर सकते हो। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बिकॉज आपको वो सारे कॉलेजेस पता चलने वाले हैं जिनके फॉर्म्स अभी भी ओपन है, जिनमें आपके पास अभी भी चांस है अप्लाई करने का। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे आपको कैट MBA के mocks and videos free of cost provide होते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इसके अलावा फ्रेंड्स हमारे माइलस्टोन batch के अंदर जो कि मार्च का लाइव batch है, इसकी एनरोलमेंट स्टार्ट हो चुकी है जो सिक्सटीन्थ मार्च से शुरू हो रहा है और थर्टीएथ नवंबर तक ये चलेगा। लाइव क्लासेस इसमें मंडे वेडनेसडे फ्राइडे होंगी, रात में नौ से ग्यारह। फर्स्ट मंथ आपकी डेली क्लास होगी। वन मंथ की कैट रिवीजन वर्कशॉप भी इंक्लूडेड है, डेली असाइनमेंट्स मिलेंगे, सारी ही रिकॉर्डिंग्स मिलेंगी, twenty four by seven doubt forum मिलेगा, इंडिविजुअल पोर्टल आपको मिलेगा topic test, sectional mocks and full mocks के लिए, नेशनल लेवल की टेस्ट सीरीज मिलेगी, फोकस होगा CAT and non CAT exams के ऊपर, जीटीपीआई वैट की वीडियोस मिलेंगी, डिटेल्ड एक्शन प्लान मिलेगा। इसके अलावा ऐसी आपकी ग्यारह स्मार्ट बुक्स आपके घर पे कोरियर के थ्रू भी भेज दी जाएंगी। वैसे तो इसकी फीस थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, लेकिन आप इसका अर्ली बर्ड ऑफर अवेल कर सकते हो और इसको आप twenty two thousand five hundred rupees में इसमें एनरोलमेंट करवा सकते हो। अगर आप इसमें ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कॉलेजेस की जो जो ओपन है, तो सबसे पहले तो अगर यहाँ बात करें सॉइल की, तो सॉइल की आप देख सकते हो सॉइल में तीन प्रोग्राम्स है, P G P M, P G P M H R और P G D M. And as per their website जो इनकी लास्ट डेट है वो सिक्सटीन्थ मार्च 2024 है। तो प्लीज़ अगर आप कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हो सॉइल के अंदर तो आप टाइमली इसके अंदर अप्लाई कर देना। CAT, XAT, N MAT, MAT, C MAT ये स्कोर लेता है और इसके अंदर सेवेंटी अगर आपकी कैट में है, सिक्सटी जैट में, नाइन्टी प्लस सी मैट में और प्रोफाइल भी अगर आपकी डिसेंट है तो आप सॉइल के अंदर अप्लाई कर सकते हो। इसके तीनों ही प्रोग्राम्स को आप देख सकते हो कि आपके लिए कौन सा सबसे बेस्ट है, उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद है फ्रेंड्स हमारे पास जिस रांची। जिस रांची के अंदर अगर हम बात करें तो जिस रांची के भी फॉर्म्स अभी ओपन है, लास्ट डेट इन्होंने अभी नहीं बताई है, ठीक है, टू बी डिसाइडेड है। एग्जाम कौन कौन से एक्सेप्ट करेगा, कैट के, जैट के, सी मैट, इनके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो। और आप देख सकते हो कि application for phase two are open या भी है, तो ZIS dot A C dot in slash admission इस पर आप विजिट कर सकते हो और जिस रांची के अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास I S B R. I S B R Bangalore के बारे में अगर हम बात करें तो I S B R Bangalore के अंदर दो प्रोग्राम्स है, एक तो है पी जी डी एम का प्रोग्राम और दूसरा है MBA का प्रोग्राम। तो आप दोनों ही प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हो। इसकी अगर हम I S B R Bangalore की लास्ट डेट के बारे में बात करें वो है ट्वेंटी एट्थ मार्च 2024। और कौन कौन से एग्जाम एक्सेप्ट करेगा, ये कैट एक्सेप्ट करते हैं, जैट करते हैं, एन मैट करते हैं, सी मैट करते हैं, मैट करते हैं, एटमा करते हैं, के मैट करते हैं और P G C E T करते हैं।
अगर मैं कट ऑफ के बारे में बात करूं तो 75 रहती है कैट और जैट के अंदर, 210 से ज़्यादा है तो आप एनमैट के अंदर तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, और अगर अराउंड 200 मार्क्स अगर आपके सी मैट में है तो भी आप इस कॉलेज में अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास I F M R Krea university. I F M R के बारे में अगर हम बात करें तो जो इसका राउंड थर्ड है वो थर्टीएथ मार्च 2024 तक ओपन है, तो आप इसके राउंड थर्ड के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि आप देख सकते हो कि इंटरव्यू की जो रजिस्ट्रेशन है वो थर्ड अप्रैल तक आप कर सकते हो और इंटरव्यू डेट जो है वो सिक्स्थ अप्रैल 2024 टेंटेटिवली होने वाली है। ये कैट, जैट, एनमैट और सीमैट को एक्सेप्ट करते हैं और कट ऑफ क्या रहती है 75 अप्रॉक्स कैट और जैट के अंदर, ट्रिपल टू एनमैट के अंदर, 85 अगर आपके सीमैट के अंदर है तो आप इस कॉलेज के अंदर अप्लाई कर सकते हो। बट मेक श्योर कि आप थर्टीएथ मार्च से पहले पहले इस कॉलेज में अप्लाई कर दो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास वेलिंगकर। वेलिंगकर के भी फेज टू एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, तो आप देख सकते हो कि ट्वेंटी सेवेंथ फरवरी से ये एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। तो प्लीज़ टाइमली आप इस कॉलेज में अप्लाई कर देना। जो इनका सेकंड राउंड है वो बिल्कुल मेरिट बेस्ड होने वाला है, तो अगर आपकी कट ऑफ मैच करती है, इसके ऊपर हमने वीडियो भी बनाई हुई है, आप चैनल पे देख भी सकते हो। तो अगर आपकी कट ऑफ मैच करती है तो आप वेलिंगकर के राउंड टू में भी अप्लाई कर सकते हो। और एग्जाम कौन-कौन से हैं यहाँ पे आप देख सकते हो, कैट, जैट, सीमैट, एटमा, इन सारे एग्जाम्स के थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हो। प्लीज मेक श्योर कि आप टाइमली इस कॉलेज के अंदर अप्लाई कर दो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास ग्रेट लेक्स। ग्रेट लेक्स में ऑल दो डेडलाइन फिफ्टींथ मार्च लिखी है, बट when I tried तो अप्लाई नाउ हो रहा था। तो प्लीज जब भी आप ये वीडियो देखें तो टाइमली देख लें कि आप जब भी ग्रेट लेक्स की वेबसाइट पर जाके कि क्या ग्रेट लेक्स एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रहा है, तो अगर ग्रेट लेक्स एप्लीकेशन तब एक्सेप्ट कर रहा हो तो आप डेफिनेटली विजिट कर सकते हो। जब मैंने ट्राई किया था तो ये एक्सेप्ट कर रहा था। तो कैट, जैट, सीमैट के थ्रू आप ग्रेट लेक्स में अप्लाई कर सकते हो। पीजीपीएम प्रोग्राम उनके लिए होता है जिनके पास टू ईयर्स से ज्यादा का वर्क एक्स होता है, और पीजीडीएम उनके लिए होता है जिनके पास जीरो टू थ्री ईयर्स का वर्क एक्स होता है। तो कैट, जैट, सीमैट के अंदर 80 टू 85 अगर आपकी कैट जैट में है एंड 98 अगर आपकी सीमैट में है तो आप ग्रेट लेक्स में अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास NIA Pune national insurance academy के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लास्ट डेट अब बढ़ा दी गई है, थर्टीएथ अप्रैल 2024 कर दी गई है। तो काफी अच्छा खासा टाइम है आपके पास इस कॉलेज में अप्लाई करने के लिए। कट ऑफ आप देख सकते हो जनरल ईडब्ल्यूएस की कैट में 75, जैट में 85, सीमैट में 95 और एनसीओबीसी एससी एसटी के लिए 71.25 कैट में, 80.75 जैट में एंड 90.25 सीमैट में अगर है तो आप नेशनल इंश्योरेंस अकेडमी के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास बिटसॉम। बिटसॉम के बारे में अगर हम बात करें तो राउंड थ्री की जो है वो बिल्कुल बस आई गई है भाई, 17 मार्च 2024 एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट है, तो ज्यादा आपको अब डिले नहीं करना।
और राउंड फोर उसके जस्ट बाद स्टार्ट होगा एटीन्थ मार्च 2024 और फोर्टीन्थ अप्रैल तक चलने वाला है। तो आपके पास दोनों ऑप्शन है। मान लीजिए अगर आपका राउंड थ्री मिस हो जाता है, जब तक आप ये वीडियो देखते हो तो आप राउंड फोर के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो। ये कैट को एक्सेप्ट करते हैं, कोई स्पेसिफिक कट ऑफ नहीं है, प्रोफाइल बेस्ड एडमिशन यहाँ पे होता है, तो आप टाइमली इस कॉलेज के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास NIBM Pune. NIBM यानी कि national institute of bank management, जो कि आरबीआई के ने सेटअप किया हुआ है कॉलेज। तो अगर यहाँ पे अगर हम बात करें तो लास्ट डेट जो है वो ट्वेंटियथ मार्च है 2024 as of now. Cut off 75 for CAT और जैट लिखी है, इससे ऊपर ही रहती है। अगर आपकी 80 प्लस है तो आप इस कॉलेज में अप्लाई कर सकते हो एंड 95 प्लस आप मान सकते हो सीमैट के अंदर, तो आप NIBM Pune में अप्लाई कर सकते हो। और ये देखा गया लास्ट 2-3 सालों में इस कॉलेज ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है, इसकी प्लेसमेंट्स भी काफी ज्यादा इंप्रूव हुई हैं। उसके बाद एसडीए बॉकनी, आप देख सकते हो कि भाई एसडीए बॉकनी जो राउंड थ्री की डेडलाइन है वो 22 मार्च 2024 है, तो इससे पहले आपको अप्लाई करना होगा। जो कैट एंड एनमैट बॉकनी या बॉकनी टेस्ट आप देना चाहते हो तो इसकी कोई पर्टिकुलर कट ऑफ नहीं है, तो यहाँ पे ये ओवरऑल आपकी प्रोफाइल भी देखते हैं, तो आपको 22 मार्च से पहले पहले थर्ड राउंड के अंदर अप्लाई करना होगा। कैट एनमैट के थ्रू भी दे सकते हो या आप बॉकनी टेस्ट के लिए भी अपीयर कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास मास्टर्स यूनियन। मास्टर्स यूनियन के बारे में बात करें तो राउंड वन खत्म हो चुका है, राउंड टू खत्म हो चुका है, राउंड थ्री आपके पास है जो कि है 24 मार्च तक। 24 मार्च तक अगर आप अप्लाई कर देते हो तो आप एम यू बैट के अंदर भी अपीयर कर सकते हो, जो कि थर्टीएथ या थर्टी फर्स्ट मार्च को होगा। तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि आप राउंड थ्री में मास्टर्स यूनियन में अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आप मास्टर्स यूनियन में अप्लाई करना चाहते हो तो भाई 24 मार्च से पहले पहले आपको करना होगा, और एम यू बैट जो आपको देना है वो थर्टीएथ या थर्टी फर्स्ट मार्च के आसपास ये करवाने वाले। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास Vedika scholars programme. Vedika scholars programme के बारे में हम बात करें तो ये प्रोग्राम सिर्फ गर्ल स्कॉलर्स के लिए है। इसके अंदर अगर हम बात करें दिल्ली के अंदर ये सिचुएटेड है, तो अब राउंड वन तो इनको ओवर हो गया, लेकिन राउंड टू में आप अप्लाई कर सकते हो। Round two thirty first March two thousand twenty four तक ओपन है, तो भाई प्लीज इस डेट से पहले पहले आप वेदिका के अंदर अप्लाई कर सकते हो। कोई एप्लीकेशन फी नहीं है, तो इस वजह से आपको जो भी गर्ल स्टूडेंट्स है वो डेफिनेटली यहाँ पे अप्लाई कर सकती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास FIIB। अगर हम FIIB के बारे में बात करें तो दिल्ली के अंदर ये कॉलेज सिचुएटेड है, तो FIIB के भी अभी एडमिशंस ओपन है। तो कौन-कौन से एग्जाम्स एक्सेप्ट करता है FIIB, आप देख सकते हो कि कैट, जैट, सीमैट, मैट या एटमा के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 60, 60 से 70 परसेंटाइल अगर आपने स्कोर करी है तो आप FIIB के अंदर अप्लाई कर सकते हो। इसके फॉर्म्स ओपन है, आप इनकी वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे पास वॉक्सन यूनिवर्सिटी, इसके भी फॉर्म्स ओपन है, कोई लास्ट डेट अभी मेंशन नहीं है। कैट, जैट, एनमैट के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो। 70 परसेंटाइल अगर आपकी आई है तो आप वॉक्सन के अंदर अप्लाई कर सकते हो।
उसके बाद है फ्रेंड्स हमारे पास जाइम। जाइम के बारे में भी अगर हम बात करें तो जाइम की जो लास्ट डेट है वो ट्वेंटी सेवेंथ मार्च है अभी तक। और अगर हम एग्जाम्स के बारे में बात करें तो CAT, XAT, CMAT, MAT, ATMA के थ्रू आप जाइम के अंदर अप्लाई कर सकते हो। अगेन 70 परसेंटाइल के आसपास अगर कैट जैट में अगर आपके हैं तो आप जाइम 70-75 के आसपास है तो आप जाइम के अंदर अप्लाई कर सकते हो। तो इसका भी आपको ट्वेंटी सेवेंथ मार्च से पहले पहले भरना होगा। इसका रजिस्ट्रेशन ऑन है तो भाई प्लीज टाइमली इस कॉलेज में जाके अप्लाई कर देना। उसके बाद है फ्रेंड्स हमारे पास बिमटेक। बिमटेक की अभी लास्ट डेट मेंशन नहीं है, फॉर्म्स ओपन है और इसके programs PGDM, PGDM IB, PGDM business management और पीजीडीएम रिटेल मैनेजमेंट, इनके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। कैट, जैट, सीमैट, मैट ये लेंगे और अराउंड 70 से 75 परसेंटाइल अगर आपकी कैट या जैट में है तो आप इस कॉलेज के अंदर अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद है फ्रेंड्स हमारे पास जयपुरिया। जयपुरिया के भी फॉर्म्स अभी ओपन है। लास्ट डेट इन्होंने बताया था कि भाई अभी ये अनाउंस करेंगे, टू बी अनाउंस्ड, अभी लास्ट डेट डिसाइडेड नहीं है, तो आपके पास अभी भी अपॉर्चुनिटी है इस कॉलेज में अप्लाई करने के लिए। एग्जाम कौन कौन से एक्सेप्ट करेंगे, कैट भी करेंगे, सी मैट, जैट, मैट और एटमा स्कोर ये एक्सेप्ट करेंगे। इसके थ्रू आप जयपुरिया के अंदर अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ कॉलेजेस जिसके फॉर्म्स ओपन हैं, आप इन कॉलेजेस में टाइमली जाके अप्लाई कर सकते हो। तो आपके पास अभी भी अपॉर्चुनिटी है, आप 2024 से 2026 के batch के अंदर MBA कर सकते हो। कोई और कॉलेज जिसके फॉर्म्स ओपन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर भी मेंशन कर सकते हो, उसके ऊपर भी हम जल्दी वीडियो बना देंगे। ये वीडियो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। Thanks a lot, all the best, God bless you.